शादी हमारे लाइफ एक सबसे अहम हिस्सा होता है। हम इसे लेकर कई तरह के सपने देखते हैं, लेकिन कई बार कुछ ऐसा हो जाता है कि हमारे सपने ख्वाब बनकर ही रह जाते हैं। पति और पत्नी का रिश्ता जिंदगी का सबसे अनोखा रिश्ता होता है और इसकी नींव भरोसा व प्यार पर कायम होती है। लेकिन अगर यह भरोसा टूट जाए तो शादी टूटने में जरा सा भी समय नहीं लगता है। शादी के समय लड़कियों के दिमाग में पति को लेकर कई तरह की सोच आती है, जिसके बारे में सोचकर लड़कियां काफी परेशान हो जाती हैं। उसका होने वाला पति कैसा होगा, वो उसके मां-बाप की इज्जत करेगा या नहीं, और बहुत सी बातें। हम एक ऐसा शादी से जुड़ा मामला बताने वाले हैं जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। आजकल की शादियों में सेल्फी लेना फैशन सा बन गया है, लेकिन इस शादी की सेल्फी ने तो पूरी शादी ही उजाड़ कर रख दी। आपको बता दें कि ये मामला गुजरात के अहमदाबाद का है, जहां पर शादी के दौरान एक दूल्हे को अपनी पत्नी के साथ सेल्फी लेना भारी पड़ गया। बता दें कि दुल्हन बहुत ही सुंदर थी, जिसे देख दूल्हा सेल्फी लेने के लिए जिद करने लगा, लेकिन लड़की पक्ष इस बात के लिए सहमत नहीं था, जिससे दूल्हा ने लड़की के पिता को थप्पड़ मार दिया। इसके बाद मामला बहुत ही गर्म हो गया। बात यहाँ तक आ गई कि दूल्हे को बारात वापस ले जानी पड़ी और बात पुलिस तक पहुंच गई। बताया जा रहा है कि अहमदाबाद के अमराईवाड़ी क्षेत्र में स्थित हबीब शेठ की चाली में रहने वाली एक लड़की ने शिकायत दर्ज करवाई है कि वह बीकॉम की पढ़ाई कर रही है। उसके घर वालों ने उसकी शादी संजय चौहान चौबीस नाम के लड़के से तय की गई थी। शादी के दिन दूल्हा संजय उसके कमरे में आया था और अपने मोबाइल से अलग-अलग स्टाइल में सेल्फी लेने लगा। मना करने पर वह गाली देने लगा। इसके बाद उसने दुल्हन के पिता को थप्पड़ भी मार दिया।